गाइस काई सवारब दोस्तों मैं होब समूदर आप देख रहे हैं इसमिक्सॉयल फिरिक आप से लास्ट वीडियो में मैंने प्रोमिस किया था कि एक ब्यायं की complete series ले क्या होगा एक structures की complete series ले क्या होगा जिस series के अंदर deep में discussion करेंगे कि हम पूरे की प्रिपेशन कैसे कर सकते हैं मिन्स उसमें क्या-क्या चीज़ें पढ़ना हो का कुछ पॉड्कास्ट भी लेके आएंगे इंपोर्टन कुश्यंस इंपोर्टन सॉफ्ट्वेर इंपोर्टन कॉंसेट क्या-क्या बियाएं में लगता है वो सब कुछ इस एपिसोड पे स्ट्र्क्चिय्ज आ रहेगी जिस सीरीज में सोघं 2017 ॏ क्चिया सा फ्र कौन कोन्सी कॉम्प्लीज में क्या क्या कुशिन कुसदें कॉ प्रित सी लाने का प्लान है काफी बड़ा है बस इसमें करना के आघा है आपका प्षोड़ा सा सपोर्ट कैसे लाइक करके और प्राइक करना चाहते हो तो comment कर देना क्यों कि कमेंट से एक idea लगता है कि हाँ आपको यह topics अच्छे लग रहे हैं और हमें इसको और depth में जाना चाहिए चलिए आज discuss करते हैं how can we make career in BIM BIM के अंदर हम अपना career कैसे develop कर सकते हैं सब को पता है BIM is what building information अब इसके अंदर कैरियर हम कैसे बनाएं और जो आपका में कुश्चिन है कि सर में डिपलोमा हो तो क्या बना सकता हूं यस हंडेट परसे आप बना सकते हैं आप बिलुकुल भी कन्फ्यूज नहीं हो आप डिगरी किया है यस आप बना सकते हैं आप गोर्मेंट जॉब की प् इस यस यस वियाएं का सबसे इंपोर्टेंट जो काम होता है वह पॉट्फोल्यों के वेस्पों होता है अगर आपने अच्छी प्राक्टिस कर ली याएं के अंदर जो सौफ्टेस है जो प्रॉसेस है उसको अच्छे से समझ लिया एक पॉट्फोलियों के माद्यम से कर रही है तो यह पहला रीजन है दूसरे रीजन क्या है कि आज का टाइम हर कोई चाहता है कि जो भी काम होने जा रहा है ऑन साइड पहले से अगर उसको हम डिश्टल प्लेटफॉर्म के माध्यब से चेक कराने कुछ प्रॉलम तो नहीं आने वाला है प्रॉपर प्रॉसेस प्रोपर दिखा दिया क्लाइंट को कि बढ़ी आपका फ्लेट कर से अससे कर आप एंट्र प्रोपर एंट्रेशू अगर ओप्श्टू दिखा दिया जाएगा तो पक्क् donne के अंदर ऊजाएंगा और कि इसको बूक कर लेगा और येसे प्रीटर को बहूत बड़ा इससे करेंगे इससे जो क्लाइंस के इंप्रेशन से हैपिनेस थे काफी अच्छे थे और काफी लोग उसमें बुकिंडी कर आ रहे थे तो इससे समझ में आता है कि वह बियायम का कैरियर जो है फ्यूचर तो बहुत ब्राइट है और लेडी कई लोग सोचते हैं कि सर अभी इं बना सकता हूं आपके अनुसार तो मैं सीखूं क्या-क्या वियायम के बनाने के लिए एक इंपोर्ट है वह से बहुत बड़ी लिस्ट है आगे हम एक एक विसोर्स में सारे लिस्ट को एकदम कहिए उसका पुस्टमाटम करेंगे गाईस तो पहले अब थोड़ास आपको बत तो मेजर सौफटेर हैं जो की आना ही आना चाहिए इसके अलावाँ भी बहुत कुछ है जो कि बियायन के ऀंदर पड़ा जाता है जिसके बियायम 360, Scan2Beam, Cat2bim, Scan2Beam, कैसे करेंगे deaf को कैको कैसे चलाएंगे rapid family को कैसे पढुएशे रवीट vine, टॉपिक्स है जिनको आपको एक करके मैं अन्य वाले एपिसोड में सबके बारे में डिसकों करूंगा यां तॉपिक्स पर भी पर तो जश्ट आप आगी समझी कि अगर यह स्किल्स आपके पास है वैसे तो मैंने इनी स्किल्स का एक प्रॉपर पैकेस बना दिया है आपने देखा होगा यूदी सीवी लैप पर बहुत ही नॉमिनल प्राइज में जैसे कि आपने सुना होगा बीम के पी के बारे में लाग डेर लाग दोला ऐस यहां पर कुछ भी नहीं रहता हमने बहुत जो कि स्टुडियंट कर सके उस प्रॉमिनल प्राइस पर आपको वो कंटेंट अलेवल करा दिया है यू के इफ यू वांट लर्न फॉम देर अगर वाइस उसकी वी जरूवत नहीं है आप अगर पिसंस रख सकते हो तो मैं सब अगर कवर हो जाएगा चलिए इसके अंदर ब्यायम के अंदर हम लोग सब को आपने बोल दिया कि मैं कर बना सकता हूं मैं साइट इंजिनेर में कर लूंगा अब में चाहिए तो ब्यायम के अंदर जो में प्रोफाइल से उनके बारे मिंदिसक्स करते हैं जो सबसे पहली प हैं निम प्रोफाइल से तो आप जब्छाय के बियाम मॉड्यूलर की उल्हें इसके साथ आप लिए इंजीनियर की जॉब कौन सी हैं वियां मॉडूलर की जॉब जूरूरर की जॉब लगल है क्या इस तरिकह से चार यह जो पौश्ट प्रोफाइल है ये चार की वड़ाल क आपके लिए वीडियो से कौन कौन से इंपोर्टेंट कंपनी है और भी वीडियो लाने के प्लान है तो जोब्सक्राइट पर अगर आप नहीं जूड़े हैं तो एक बाद चाके थोड़ा विजिट कर लेना आपको आपको आडिया लग जाएगा कि कहा कहा कौन कौन से कंपनि टियोट इस तरीके से पहली प्रोफाइल है आपकी ब्या मॉड़ुलर KHI का दूसरी जो प्रोफाइल होती है जिक किया पाद ताय। क्षिव करेंगे करेंगे थे थे श्युक्रिंजियों करेंगे दो ब्याıt कि पको गतिए जआ है आपके पास कौन से होती है वी कोडिनेटर के लिए इस्पेशल वीडियो बनाऊंगे जिसमें डिसकस करेंगे कि उनकी जॉब क्या वोज कंति क्या होती है क्या पका है उनको करता है और विम अगुंक है गाइड करता है तो विम मेंगेड़र उससे बले विम इंजिनेर उससे बले तो यह चार में प्रोफाइल से इसके लाव भी आपके लिए और आपका में फोकस होना चाहिए ब्याइम मौडूलर की जॉब करने के लिए कि लिए मौडूलर में मुझे एंट्री करना है अब ब्याइम मौडूलर के लिए मैं क्या क्या पड़ो सब क्योंकि हाओ के लिए इन्ट्री के लिए आपको बहतरी नॉलेज होना चाहिए रेविट आर्टेक्चर इप्स्ट्रॉक्ड का और एक बहतरी उसा पॉर्ट्फोलियो होना चाहिए आपको portfolio चाहिए तो यहां पर एक group दिया हुआ है जो कि BIM का अपने बच्चों का personal WhatsApp group है जिसमें अपने BIM के गुर्पूल के students add होते हैं तो मैं आपको काईड़ सारे portfolio का samples भेज दूँगा तो BIM Revit Structures, Revit Artructures तो अगर आप 100% perfect कर लेते हैं इसके साथ कुछ concept जैसे कि LOD level of development, 2D, 3D, 4D, 5D, 6D, 7D, CAD to beam, scan to beam, इनके बारे में थोड़ से discussion करी ले लेते हैं 6D के अंदर क्या क्या आता है, 5D के अंदर क्या क्या आता है, 4D के अंदर क्या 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 आता है, अगर depth discussion आप करेंगे, यह सब में लेके आने वाला हो अब एक वीडियो में एक पूरा topics नहीं cover किया जा सकता है, क्यों क्योंकि आप समझते हैं, how can we make career in BIM, मैंने यह बता लिया, कि आप इस इस तरीके से कर सकते हैं आल लेख, आगे हम लोग एक एक वीडों में समझेंगे मैं 2D क्य यह होते है, 3D क्या होता है, 4D क्या होता है,олодy's in Slovenia चलों काहते है, ´ंड कि हम ट्री में 200 काहते 315 क्या 100 काहते है, सब के बाने मैं करके डिस्क्स करेंगे यह पूरी स्रीज को आपको शपोर्ट करना और आपको यह आइडिया लग और अब सम्राइज कर देता हूं पूरे सीरीज को कि अगर आप बियांग के दर कहले हैं बनाना चाहते हैं तो आध बंद करना ठीक है आध बंद बंद करना ठीक है आध बंद दर से फोकस करके जस्ट रेविट आर्टेक्चर रेविस्ट्रक्चर को 100% परफेट करनो और उसको आध निपरफे बंद बंद करनें की लिए YouTube पे बहुत देट सारे ऐ है बटाइज से पर्सेंट स्ट चाहते हैं उसको भी लांच करदेंगा आपको आइडिया लग यह होगा कि B.I.M के अंदर हम लोग कैरियर कैसे बना सकते हैं, डिपलोमा वाले भी बना सकते हैं, क्योंकि मॉड़ुलर के लिए डिपलोमा is minimum eligibility, डिग्री वाले भी बना सकते हैं, मास्टर स वाले बना सकते हैं, इवेन आप साइट पर हैं, B.I.M के अ आपको यह video series अच्छी लगें, और आप लोग धेर सारा motivation दीजिए इससे कि इस series को बहुत लंबा ले बिजा सकें, मन तो मेरा करता है कि मैं आधे गंटे-गंटे का proper video series में depth डिस्कुसन करूँ, बट आधे गंटे-गंटे में आपका patience का problem हो जाता है, अगर आप लोग यहा टॉपिक के बारें depth में चला जाओं, दूसरे topic छोड़ जाएंगे इस तरह की problems मुझे YouTube पे काफी बात फेस करना पड़ता है, क्योंकि जैसे classes में क्या और गंटे-गंटे-गंटे-गंटे-गंटे-गंटे जितना मन किया उतने depth में जा पाते हैं, बट YouTube पे यह चीज का problem हो बियायम के next episode में और वो episode भी इससे जादा और interesting करने का प्रयास किया जाएगा है